नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है अमेरिकी रास्टरुपती डोनाल्ड ट्रम्प और सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्वीटर के बीच लगातार टक्रावजारी है ट्रम्प के एक ट्वीट को एब्यूजिंग मानते हुए कंपनी की नितियों का उलंगन बताते हुए हाइट कर दिया है ट्रम्प ने इस ट्वीट में प्रदशनकारियों के फिलाफ कड़ी कारवाई की बात की थी हलां कि यूजर्स इस tweet को देखने के लिए इसके साथ दिये link पर click कर फिर देख सकेंगे बीटे कुछ हफतों में Twitter ने Trump के कुछ tweet पर action लिये हैं जिन में से कभी किसी tweet को misleading बताने से लेकर किसी वीडियो को manipulate तक बताया गया और उन्हें भी इसी तरह से ही hide कर दिया गया या उन पर label लगाया गया Trump का मौजूदा tweet जिसे Twitter ने hide कर दिया है वो देश में चल रहे प्रदर्शनों को लेकर था राजधानी Washington DC में प्रदर्शन के मसले पर Trump ने tweet किया कि जब तक मैं रास्ट्र पती हूँ Washington DC में कभी भी कोई autonomous reason नहीं बनेगा अगर उन्होंने कोशिश की तो उन्हें जबरदस्त ताकत का सामना करना पड़ेगा Twitter ने इस tweet को hat speech की category में डाल कर hide कर दिया है इस खबर में फिलहार इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ